दोस्तों नुमस्कार ये हमागदशन फॉर सिविल सर्विशेज मैं अनुराख्षा उधरी दोस्तों उत्तर प्रदेश अधिनस सेवाच एन आयोग द्वारा आयोजित किये जाने वाले ग्राम विकास अधिकारी परिक्षा यानि वीडियो रे एक्जाम परिक्षा के लिए इस वीडियो में हम साल्व करेंगे सामान्य जानकारी अर्थात सामान्य ग्यान से संबंधित 50 प्रशनों का प्रैक्टिस सेट जो आपकी तयारी में बहुत ही उपयोगी होगा इस परिक्षा में सामान्य हिंदी, सामान्य बुध्ध परिक्षण तथा सामान्य जानकारी इन 3 खंड़ों से 50-50 प्रशन कूल 150 प्रशन पूछे जाते हैं इसमें से इस वीडियो में हम सामान्य जानकारी खंड के 50 प्रैक्टिस सेट साल्व करेंगे तो आईए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिसेट उत्तर प्रदेश अधिनस सेवा चैनायोग द्वारा आयोजित किये जाने वाले वीडियो परिक्षा के लिए सामान्य जानकारी यानी जीयस के 50 महत्वण प्रश्णों का प्रैक्टिसेट पहला प्रश्ण है दोस्तों महत्मा बुद्ध ने अपना धर्म चक्र प्रवर्तन किस अस्थान पर दिया था तो आप पहले तो धर्म चक्र प्रवर्तन के बारे में जान लीजे महत्मा बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उपदेश धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है आ आप जानते हैं और इसको रिशिपत्तनम भी कहा जाता है महात्मा बुद्ध को बोध गया में पीपल व्रेक्ष के नीचे ज्यान प्राप्त हुआ था और ज्यान प्राप्त करने के बाद महात्मा बुद्ध ने पांच ब्रामणों को सबसे पहले सारनात में उपदेश दिया और ये उनके प्रथम सिस्य कहलाये थे बौध शाहित्य में उनके प्रथम उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है अगला प्रशन है दोस्तों किसी संस्कृति के वैज्यानिक बिवरण के अध्यान को क्या कहा जाता है एथनोलोजी एथनोग्राफी एथोलाजी य अंतरगत किया जाता है तो याद रखेगा इथनोलाजी जो है वो किसी संस्कृत का वैज्यानिक विवरण और अध्यान को इथनोलाजी कहा जाता है अगला प्रशन है दोस्तों मुगल प्रशासन में मदद ए माश किसको इंगित करता है टॉल्टेक्स विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत भूमी सैन ने अधिकारियों को दी जाने वाली पेंसन या भुवाई कर तो सही उत्तरापसन भी हो जाएगा विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदान भूमी को मदद ए माश कहते हैं आप जान लेजे मुगल का प्रियास को में सबसे पहले अकबर ने भूमी तथा भूमीकर वेवस्था को संगठित करने का प्रियास किया और 1580 में 10 साला नामक भूराजसु की नवीन पढ़ाली शुरू की थी अगला प्रिश्ण है दोस्तों किसी अर्थ वेवस्था में यदि व्याज की दर को घटाया जाता है तो क्या होता है तो उत्तर है कि किसी अर्थ वेवस्था में जब व्याज यानि इंट्रेस्ट रेट को घटाया जाता है तो वो अर्थ वेवस्था में निवेश ब्याय को ब पढ़ाएगा अगला प्रश्ण भारती जो है आधुनिक भारत के इतिहास से है आसान सा प्रश्ण है कांग्रीस पार्टी ने किस वर्स पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था 1930, 1929, 1917 या 1911 में तो सही उत्तर 1929 में कांग्रीस पार्टी ने 1929 के लाहौर अधिवेशन में जिसकी अध्यस्ता आप जानते हैं पंडि जवाहर लाल नहरू ने किया था इसमें पूर्ण स्वराजी का प्रस्ताव पारित किया था अगला प्रश्न है दोस्तों 2011 में देश की निमनलिखीत राजियों में साक्षर्ता दर सबसे कम थी कहां पर ओडिशा बिहार जहार खंड या 36 गड़ में कहां पर 2011 की जनगड़ना के अनुशार साक्षर्ता दर सबसे कम थी तो उत्तर है बिहार में मात्र 61.8 प्रतिशत साक् जनगड़ना के अनुशार अगला प्रश्न है दोस्तों कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धती क्या थी असहयोग राजवाम बद्ध आंदोलन अनुकूल प्रविगटन या अविध्यक तो यहां सब्दों पर ध्यान देने की ज़रुरत है कांग्रेस क नरम दल के जो नेता थे उनके आंदोलन की पद्धती जो थी वो कंस्टिचूशनल यानि संबैधानिक थी आपसन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा राजवाम बद्ध पद्धती दोस्तों इसमें वो प्रशासन में भारतियों की भागिदारी और जनता में राजनेतिक जा गरम दल के थे उनकी मुख्य परविर्ती थे और नरम दल की परविर्ती राजवाम बद्ध आंदोलन यानि कांस्टिचूशनल एजिटेशन था अगला प्रशन हैं दोस्तों प्रशन संख्या आठ की उत्तर प्रदेश की निमनलिखित जनपदों में कौन छेतरफल की द्रि प्रियाग राज का छेतरफल पांच जार चार सो बैयासी बर किलो मेटर और गाजीपूर का 3377 बर किलो मेटर है तो जौनपूर सबसे वाराण सी यहां पर आपसंस में सबसे छोटा जनपद है ऐसे अगर जो देखा जाये टोटल 75 जिलो में तो संतर अविदास नगर भदू जो है यह दोस्तों छेतरफल के आधार पर सबसे छोटा जनपद है अगला प्रिश्न है मुझभफरपूर में किंग स्फोर्ट की हत्या का प्रियास कब किया गया था 1908, 1909, 1907 या 1911 में तो सही उत्तर 1908 में दोस्तों मुझभफरपूर में किंग स्फोर्ट की हत्या का प्र ये डेट था 30 अप्रेल 1908 याद रखियेगा 30 अप्रेल 1908 को परफुल लचाकी और खुदी राम बोस ने किंग्स फोर्ड की हत्या का प्रियास किया था प्रफुल लचाकी ने पुलिस से बचने के लिए आत्मात्या कर लिए और खुदी रामबोस को गिरफतार करके इस कांड में फांसी दी गई थी अगला प्रेशन है प्रेशन संख्या 10 कि मुंडा जंजातियां अधिकांस्तर बसी है असम में आप जानते हैं बोडो रामभा दिमारा दिजंजातियां है और उत्तर प्रदेश में खरवार कोल ये जंजातियां पाई जाती है अगला प्रेशन है दोस्तूं समुद्र जल की लवरता कब घटती है जब वास्पन अधिक होता है वायुबेग उच्च होता है आर्दता उच्च होती है या अधिक वर्षा होती है तो लवड़ता कब घटेगी जब वर्षा अधिक होती है तो ऐसे में समुद्री जल की लवड़ता घटती है या कम होती है वास्पन जब अधिक होगा तो लवड़ता बढ़ती है अगला प्रेशन है दोस्तों 1942 के अंदोलन में ड। राजेंदर प्रसाथ को किस जेल में कैद रखा गया था बाकिपुर हजारी बाग कैम्प या भागलपुर तो सही उत्तर है आप सने बाकिपुर जेल 1942 के अंदूलर में डाक्टर राजिंद प्रसाथ को बांकीपुर जो की पटना के पास है उस जेल में रखा गया था हजारी बाग जेल में जैप्रकास नारायन को रखा गया था और जैप्रकास नारायन ने जेल की दिवार तोड़ कर जेल से भाग निकलने में सफल हो गये थे अगला प्रशन है दोस्तों ओजोन परत या ओजोन लेयर बताता है क्या अंटार्क टिका में वाई मंडल के स्थिती शनी ग्रह पर की गई आधनी खोज पिर्थवी की सतह से 10-20 किलो मीटर नीचे की परत या पिर्थवी की सतह से 15-20 किलो मीटर उपर में वाई मंडल की परत तो बिलकुल सही ओजोन परत समताप मंडल के निचले हिस्से में पाया जा लगभग 15-35 किलो मीटर उपर जाने पे ओजोन परत बिद्यमान है और ये सूर्य द्वारा निकलने वाले परावैगनी विक्रनर से पिर्थवी पर जियो जन्तुओं और जियो धारियों पेड़ पौधों की रक्षा करता है तो याद रखेगा ओजोन परत पिर्थवी के वा 1532 में, 14 1549 में, कन्योज या बिलग्राम का युद्ध 1540 में और सरहिंद का युद्ध 1555 में हुआ था तो द्वरा, चावसा, कन्योज और सरहिंद ये हुमायू द्वारा लड़े गए युद्धों का सही क्रम है आप संडी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रश्ण है दूस्तों, भारत में सरवाधिक अनुसूचित जाती जनसंख्या वाला प्रदेश काउन है, राजस्थान, महराष्ट, मत्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश, तो सही उत्तर है उत्तर प्रदेश 2011 की जनगर्णाय के अनुसार देश में अनुसूचित जाती यानि सिड्यूल्ड काष्ट की सरवाधिक संख्या उत्तर प्रदेश में निवास करती है जबकि अनुसूचित जाती की सरवाधिक प्रतिशत्ता वाला राज ऐसे तो पंजाब है, लेकिन कुट जनसंख्या के हिसाब से उत्तर प्रदेश में सरवाधिक अनुसूचित जाती की जनसंख्या निवास करती है अगला प्रश्ण है भारत की 142 से अधिक नगरी जनसंख्या जिन दो राज्यों में निवास करती है, वे कौन से हैं, तो उत्तर है उत्तर प्रदेश और महराष्ट तो महराष्ट और उत्तर प्रदेश आप संटी आपका सहे उत्तर हो जाएगा दोस्तों, 2011 के आकड़ों के अनुसार जो है देश की कुल नगरी जनसंख्या 37,71,6,125 है जिसमें से उत्तर प्रदेश में 4,44,00, और महराष्ट में 5,8,00, यानि जो है एक चौथाई से अधिक नगरी जनसंख्या केवल दो राज्यों महराष्ट और उत्तर प्रदेश में न लेकर बिरोध करने वाले पहले भारती कौन थे आपको बताना है दादा भाई नरोजी सुरेंद्रनाथ राजा राम मुहन राया बाल गंगा धरती लग तो सही उत्तर आप संधी बाल गंगा धरती लग हो जाएंगे आप जान लीजे दोस्तों कि राजनेतिक सुधारों को लेकर बिरोध करने वाले पहले भारती बाल गंगा धरती लग थे अगला प्रशन है दोस्तों संसार में सरवाधिक नगरी कृत देश कौन सा है जापान जर्मनी इजरायलिया सिंगापूर तो सही उत्तर है सिंगापूर दोस्तों आप जान लीजे कि बिस्व की 52.1 कहा जाए नगरी करन है तो आपसंस में से सिंगापूर जो है संसार का सरवाधिक नगरी कृत देश हो जाएगा अगला प्रशन है दोस्तों भील जनजाती कहां पर पाई जाती है असम जार्खंड पश्यम बंगाल या महराष्ट तो सही उत्तर आपसंडी महराष्ट में भी भारती राजविवस्था से कि एक उच्च नयाले का नयाधिस अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है तो आपसंड बताने की आवशक्ता नहीं है चाहे उच्च नयाले का हो या सरवच नयाले का नयाधिस उसको त्याग पत्र देना होता है तो वो राष्ट पती को द आप जान लिजे दोस्तों भारती संबिधान में आठवी अनुसूची में संबिधान द्वारा माननेता प्राप्त 22 भासाओं को माननेता प्राप्त भासाओं के रूप में उलिखित किया गया है अगला प्रष्ण आसान सा है भारती संबिधान में कुल कितने अनुच्छेद भाग और सूचिया हैं तो जब संबिधान का निर्माड हुआ था तो उस समय संबिधान में कुल 22 भाग 395 अनुच्छेद और 8 अनुसूचिया थी तो इस समय अगर जो देखा जाए तो अनुच्छेदों की संख्या बढ़ गई है ऐसे भाग भी बढ़े हैं और अनुच्छिया भी बढ़ी है लेकिन अनुच्छेदों की संख्या को वहू बहू वही इसलिए रखा गया है क्योंकि अनुच्छेद कखग या ABC करके बढ़ाए गए है तो भारती संख्यान में वर्तमान में कुल 395 अनुच्छेद 22 भाग मूल रूप में थे और कख करके बढ़ाए गए हैं तो 25 भाग हो गए हैं और 8 अनुच्छियों के अस्थान पर 12 अनुच्छिया हो गई हैं तो यहां पर आप अपसन ए को सही मान सकते हैं 395 अनुच्छेद 22 भाग और 12 अनुच्छियां भारती संख्यान में सामिल है अगला प्रेशन हैं दोस्तों संबिधान को 26 जन्वरी की दिन लागू करने का नेड़े क्यों किया गया था तो आप इसका उत्तर जानते होंगे आसान सा उत्तर है कि कांग्रेस ने इसी तित हो 1930 में सोतंता दिवस के रूप में मनाय था तो ये एतिहासिक महत्तों का दिन था इसी लिए 26 जन्वरी के दिन संबिधान को लागू किये जाने का नेड़े लिया गया था अगला प्रेशन है यूरोप की एक परवस रिंखला है कौन सी आलपस हिमाले इंडी जियरा की तो सही उत्तर है आलपस आलपस परवस रिंखला जो है यूरोप में है और इसका यूरोप में सबसे अधिक विस्तार स्विटिजल लेंड में है पूरो में इस्थित यूराल परवत यूरोप को एशिया से अलग करती है और ये परवत उत्तर दक्षिड में 2200 किलोमेटर लंबा और 80-120 किलोमेटर चौड़ा है जिसकी ओसत उचाई 300 मीटर है अगला प्रेशन है दोस्तों बहुत देशी जो है नदी घाटी योजनाओं को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था तो जवाहर लाल नहरों ने भारत में दोस्तों संयुक्तराज अमेरिका जैसे जो टैनिसी घाटी योजना क आधार पर भारत में नदी घाटी पर योजनाओं का विकास किया गया और ये बहुत देशी पर योजनाओं जो हैं वो एक प्रकार से बिजली और सिचाई के लिए महत पूर हैं इन बहुत देशी नदी घाटी पर योजनाओं को पंडी जवाहर लाल नहरों ने आधुनिक भारत के मंदिर कहा था अगला प्रेशन हैं दोस्तों चटान पर उगने वाले पादब क्या कहलाते हैं तो सही उत्तर है शैलोध भीद यानी चटान पर उगने वाले पादबों को जो कठोर चटानों पर उगते हैं उनको शैलोध भीद कहा जाता है अगला प्रेशन हैं दोस् वाई मंडल में आर्दता या जलवास्प नापने का जो है उपकरण है तो आपसन D आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रेश्ण है कि विरंजक चूण के लिए कौन सा कथन असत्य यानि गलत है ये जल में अधिक बिले होता है हलके पीले रंग का चूण है आगसी कारक है और तनु अमली की प्रतक्रिया से क्लोरीन निस्कासित करता है तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपसन E जल में अधिक भी ले है ये सही नहीं है आप जान लिजे विरंजक चूण क्लोरीन कोशुसक बुझे हुए चूणने से क्रिया करके विरंजक चूण बनता है ये एक हलके पीले रंग का चूंड होता है इसमें क्लोरीन की गंधाती है और इसका उपयोग क्लोरीन, क्लोरोफार्म के निर्माड में पेजल को शुद्ध करने, जिवाण उनाशक के रूप में, रंगीन कपणों का रंग उड़ाने में, चीनी को सफेद करने में किया जाता ह तो ये देखे, ये तीनों ही कथन सही है, आपसन ए आपका असत्य है, अगला प्रशन है दोस्तों, किस खनी से रेडियम प्राप्त किया जाता है, चूना पत्थर, पिछ ब्लेंड, रूटाईल या हेमेटाइट, तो सही उत्तर है पिछ ब्लेंड से, पिछ ब्लेंड से दोस और मैडम क्योरी ने किया था, अगला प्रशन है दोस्तों, बत्ती वाले इस्टोब में केरुसीन का बत्ती में उपर चढ़ने का कारण क्या होता है, परासरण, विशरण, प्रिष्ट तनाव या जीवद्रब्य संकुचन, तो सही उत्तर है प्रिष्ट तनाव या सरफेश दोस्तों, आप जान लीजे बत्ती वाले इस्टोब में केरुसीन का बत्ती में उपर चढ़ने का कारण प्रिष्ट तनाव होता है, और प्रिष्ट तनाव के कारण केसी का करसन होता है, जिसके फलसरोप द्रव जो है पतली नालिकाओं के माध्यम से प्रवेस कर जाता है, और लैम्प के इस्टोब की बत्ती जलती रहती है, अगला प्रिष्ट है निमनलिकित में से कौन सी विटामिन की खून जमने में आव सकता होती है, विटामिन A, C, E या K, तो सही उत्तर है विटामिन K, आप जान लीजे विटामिन K का संसलेशन सरीर में होता है, ये रक्त क थक्का बनाने या इसकंदन के लिए आवस्यक होता है, विटामिन A की कमी से रताओं धी, तो अच्छा का सुस्क पढ़ना, विटामिन C के कारण इसकर भी रोग, विटामिन D की कमी से हड्डियों का कम जोर होना, और विटामिन E की कमी से बांचपन होता है, तो याद रखि मैगनेसियम, दोस्तों आप जान लिजे कि खनिज लवड उतकों का निरमार तथा शरीर की सारी क्रियाओं को प्रभावित करता है, और आप जान लिजे क्लोरीन जो है क्लोरीन में क्लोरोफिल में मैगनेसियम आयन पाया जाता है, बहुत ही महतपूर है कि क्लोरीन में मैगन अगला प्रिश्ण है आम की बीज रहित प्रजाती कौन सी है रतना बामबे ग्रीन कृष्ण भोग या सिंधु तो सही उत्तर सिंधु जो है वो आम की बीज रहित प्रजाती है अगला प्रिश्ण है दोस्तों निमनलिखित में से कौन सा मनुष्य में आवसेसी या वेश्टिजियल अंग नहीं है निक्टेटिंग परदा करड़ पाल की करड़ा भिमान स्पेशियां सामने वाले चप्टे दात या वर्मी फार्म एपेंडिक्स तो सही उत्तर है सामने वा साथ मिलकर सामान या सामोहिक रूप से कारे करते हैं सामान क्रिया वाले सहयोगी यंगों के इस समों को तंत्र कहा जाता है मनुष्य के प्रमुख आवसेसी यंगों में निक्टी टेटिंग परदा करड़ पाल की करड़ा मानस्पेप्सियां वर्मी फार्म एपेंडिक्स ग बांध पर योजना किस नदी पर निर्मित है तो उत्तर है बेतवा नदी पर आपसन भी आपका सही उत्तर है रानी लक्षमिवाई बांध पर योजना बेतवा नदी पर है जो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश सरकार की संयुक्त पर योजना है अगला प्रेशन है दोस्तों पीत क्रांती या एलो रिवलुशन का संबंध किस उत्पादन से है उत्तर है तिलहन उत्पादन से खाध्यान उत्पादन का संबंध हरित क्रांती मत्स उत्पादन नीली क्रांती दुगधु उत्पादन वाइट या स्वेत क्रांती जबकि पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पाधन से है अगला प्रश्ण है निमनलिखित में से कौन सा एक बाल्टिक राष्ट नहीं है लाट्विया, स्लोवाकिया, लिथुआनिया और एस्टोनिया तो सही उत्तर स्लोवाकिया दोस्तों याद रखेगा लाट्विया, लिथुआनिया और एस्टोनिया लाट्विया, लिथुआनिया और एस्टोनिया को बाल्टिक कंट्रेज कहा जाता है ये तीनों राष्ट बाल्टिक सागर के पूरों में इस्थित है और ये मध्यम खारे पानी का सबसे बड़ा प्रायस आगर माना जाता है जबकि सुलोवाकिया बाल्टिक राष्ट नहीं है बलकि यूरोप महादीब का देश है और सुलोवाकिया की राजधानी ब्राटिस लावा है तो याद रखेगा लाट्विया लिथुआनिया और माइक्रो कम्प्यूटर तो सही उत्तर है माइक्रो कम्प्यूटर माइक्रो कम्प्यूटर छोटे आकार के और कम कारे छमता के होते हैं इन कम्प्यूटरों में किवल एक प्रोसेसर या CPU लगाया जाता है इन कम्प्यूटरों पर एक समय में एक ही व्यक्तिकारे कर सकता है औ तो सही उत्तर है बायो गैस संयंत्र दोस्तों आक्सीजन की अनुपस्थिती में किसी कार्बनिक पदार्थ के जैविक विखंडन से उत्पन गैस बायो गैस कहलाती है बायो गैस में मेथेन और कार्बन डायकसाइड होते हैं और बायो गैस की समाप्ति के बाद संयंत्र में जो औसिष्ट पदार्थ भचता है उसमें नाइट्रोजन और फासफोरस जैसे कई योगिक होते हैं तो इसलिए औसिष्ट पदार्थों का उपयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है तो याद रखेगा बायो गैस संयंत्र शक्ति और खाद दोनों ही दे सकता है अगला प्रशन है किसी निश्चित छेतर में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे परियावरण समर्थन कर सकता है क्या कहलाती है आपसं देखिए जन संख्या वहन जहमता संख्या या जैवदरब्यमान का पिरामेड या उपरोक्त मे रहने वाले लोगों की संख्या है और जैवदरब्यमान किसी छेतर विशेस में उपस्थित जीवों की मात्रा होती है अगला प्रशन है निश्चित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है नाइट्रोजन, मीथेन, कार्बन दोस्तों कार्बन डाइकसाइड गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे ज़्यादे जिम्मेदार है क्योंकि कार्बन डाइकसाइड, नाइट्रोजन आकसाइड, यलवास, मीथेन और जो ओजोन गैस है ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे जिम्मेदार है लेकिन सब से अधी खानिकारक ग्लोबल वार्मिंग गैस कार्बन डाई आकसाइड है अगला प्रेशन है निचली गंगा नहर का उद्गम अस्थल कहां पर है बरेली हरी द्वार कानपूर या नरोरा तो सही उत्तर है नरोरा नरोरा बुलन शहर जनपद में है और यहां से निचली गंग उर्दू को दूती राजभासा कब घोशित किया गया था तो 1989 याद रखिएगा 1989 में उत्तर प्रदेश सरकार ने अलप संख्यकों की भावनाओं को समाधर करते हुए उत्तर प्रदेश राजभासा शनसोधन अधियम 1989 पारित करके उर्दू को दूसरी राजभाशा घोशि क्यों कि धोबिया धोबी जाते जारा किया जाने वाला नरित्त है राई बुंदेल खंड की महिलाओं द्वारा और शायरा बुंदेल खंड के किसानों द्वारा फसल काटने के समय किया जाने वाला नरित्त है अगला प्रेशन है दोस्तों जलिया वाला बाग में परदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे पहला है गांधी जी और लाजपतराय की गिरफतारी की विरोध परदर्शन के लिए किचलू और सत्तिपाल के बंदी बनाने की विरोध में परदर्शन करने के लिए बैसाखी की प्रार्थना के लिए पंजाब सरकार के अमानवी कारे कलापों के प्रति विरोध प्रकट करने के लिए तो सही उत्तर है सत्तिपाल दोस्तों डाक्टर किचलू और डाक्टर सत्तिपाल के बंदी बनाय जाने के विरोध में प्रदर्शन करने के लिए लोग जलिया वाला बाग में इकठा हुए थे अगला प्रश्न है एरलाइन गोल्ड कप का संबंध किस्से है हाकी, टेबल, टेनिस, फुटबाल या इसक्वास से तो सही उत्तर है फुटबाल से एरलाइन स्वन कप फुटबाल से संबंधित है और फुटबाल से संबंधित अन्य कपों में फीफा कप, यफ ए यूरोपियन चैंपियनसिप, कलब कप, यूफा कप, प्रेसिडेंट कप, मार्डेका कप, सुपर कप, टोएटा कप, और अमेरिकन कप, कोको कोला कप ये सब ही दोस्तों फुटबाल से संबंधित हैं, तो याद रखिएगा, एरलाइनस गोल्ड कप का संबंध फुटबाल से है अगला प्रेशन है, 2011 की जनगर्ना के अनुसार उत्तर प्रदेस में महिला आबादी, कुल आबादी का लगभग कितना है पचास प्रतिशत, अनुसार उत्तर प्रदेस में महिला आबादी लगभग 48 प्रतिशत है अगले प्रेशन पर आते हैं, मासमाई गुफा में जीयो रिसा, मासमे इनस, नामा के एक सुक्ष मगोंगे की परजात के खोज की गई है ये गुफा किस राज्य में है, मेघाले, मडिपूर, सिक्की मियात्री पुरा में, तो सही उत्तर हो जाएगा मेघाले में आपसन, ये आपका सही उत्तर है मेघाले के चेरा पुजी के पास मासमाई गुफा में, जीयो रिसा, मासमाई इनस, नामक सुष मगोंगे की परजाति की खोज की गई है अगला प्रश्ण है दोस्तों, हाल में किस स्तिथी को बिश्व आयोडीन अलपता दिवस की रूप में मनाय गया है तो उत्तर है 21 अक्टूबर याद रखेगा प्रतिवर्स 21 अक्टूबर को बैस्विक आयोडीन अल्पता विकार निवारण दिवस अथवबी सो आयोडीन अल्पता दिवस की रूप में मनाय जाता है डबलू यच्चो के अनुसार लगभग 54 देसों में आयोडीन अल्पता अभी तक मौजूद है और अल्पता दिवस आयोडीन अल्पता दिवस का उद्देश सामाने नागरिक और सरकार का आयोडीन जनित गंभीर विमारियों की तरफ ध्यान आकरशित करना है अगला प्रेशन है मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना किस राजे सरकार की है मिजोरम उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश या भीहार तो सही उत्तर है मध्य प्रदेश दोस्तों देखेए 2021 में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मुख्य मंत्री राशन आपके दार योजना सुरू किया गया और ये योजना दिब्यांग जन ब्रिध सारेरिक रूप से अक्षम और गरीब आदिवाशी परिवारों की सुविधा के लिए सुरू किया गया है तो दोस्तों ये था आज का वीडियो उत्तर प्रदेश अधिनस सेवा चैन आयोग यानि यूपी ट्रिपल एसी द्वारा आयोजित किये जाने वाले ग्राम विकास अधिकारी यानि वीडियो रे एक्जाम परिक्षा के लिए सामान्य जानकारी यानि सामान ग्यान के लिए मह 50 प्रश्णों का प्रैक्टिस सेट जो आपके आगामी आयोजित होने वाली विभिन परिक्षाओं के लिए भी आवस्यक है आप इन प्रश्णों को तयार कर लिजेगा दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट आपके लिए कितना लाबदायक हो रहा है हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इस चैनल माकदशन फ़र सिविल सर्विशिस को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार